संजय राउत एक बार फिर से बेबाकी के साथ सामने आए और इस बार उन्होंने कह दिया है कि 170 विधायक हमारे साथ है। पहले देखा गया था इसी को लेकर भाजपा ने पलटवार किया था कि आपके 45 विधायकों के साथ हमारी बातचीत चल रही है, लेकिन अब संजय राउत सामने आकर कह चुके हैं कि 170 विधायक हमारे साथ हैं, तो कहीं ना कहीं ये बड़ी बात होती है कि अब गठबंधन किसकी तरफ जाएगा। नमस्कार, मैं हूं हर्ष शर्मा और आप देख रहे हैं SPN9news। आप भी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि किसके साथ गठबंधन जाने की उम्मीद है, क्योंकि जिस तरीके से NCP और शिवसेना का गठबंधन माना जा रहा है कि लग रहा है कि शिवसेना कहीं ना कहीं अगर भाजपा सरकार नहीं झुकती है तो अब की बार NCP की तरफ चली जाएगी शिवसेना। इसी के साथ आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं अमन जी। अमन जी, क्या लगता है किस किसकी सरकार होगी, किसका गठबंधन होगा, क्योंकि संजय राउत ने साफ कर दिया है आप कहीं ना कहीं नहीं झुके तो 170 विधायक हैं हमारे पास।
देखिए बिल्कुल, संजय राउत जो बहुत ही धाकड़ मैं कहूँगा एक नेता हैं शिवसेना के, और लगातार उनकी बोली जो है वो बेबाकी के साथ निकलकर सामने आती है, बड़े-बड़े बयान उनके निकलकर सामने आते हैं। वो मेरे ख्याल से बिल्कुल भी नहीं डरते कोई बयान रखने में और हिचकते नहीं है। और ये छूट कहीं ना कहीं उद्धव ठाकरे की तरफ से ज़रूर उनको मिली हुई, क्योंकि अभी से नहीं, वो अगर इलेक्शन से पहले भी देखें तो लगातार संजय राउत हमलावर रहे हैं। मैं खुद एक प्रोग्राम में था, वहाँ पर जब जो बीजेपी गौरव भाटिया बैठे हुए थे, ओवैसी बैठे हुए थे, सचिन पायलट जो कांग्रेस से बैठे हुए थे, डिबेट शो चल रहा था, उसमें संजय राउत ने बड़ी बेबाकी से गौतम गौरव भाटिया से कह दिया था कि भाई हमें अटल जी के ज़माने की बीजेपी नज़र नहीं आती है। तो इस तरह के तल्ख उनके विचार हमेशा रहते हैं और तल्ख हमेशा लहजे के साथ में वो बात रखते हैं। वहीं अगर बात करें आपकी, मैं बात पर आऊँ कि 170 विधायक कहीं ना कहीं बीजेपी के पास नज़र, जो शिवसेना के पास नज़र आ रहे हैं, जो बीजेपी से अलग उनके नहीं जो विधायक शामिल करके वो ये बोल रहे हैं कि भाई कम से कम हमारे पास जो है 170 विधायकों का जो है समर्थन हासिल है। तो ऐसे में क्या वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि बीजेपी के बिना भी हम सरकार बना सकते हैं, बीजेपी को अलग हटाकर भी हम सरकार बना सकते हैं? और क्या ये सबसे बड़ा सवाल बन जाएगा कि क्या बीजेपी इस बार महाराष्ट्र की सत्ता से बेदखल हो जाएगी, यानी कि सबसे बड़ा दल होने के बावजूद भी उसके हाथ में कुछ नहीं लगेगा? तो ये इस तरह के सवाल उभर कर सामने आ रहे हैं। और जिस तरह का आंकड़ा अब पेश किया है संजय राउत ने 170 विधायकों का, तो वो तो कम कमोबेश यही बता रहा है कि ये क्या कांग्रेस NCP का गठबंधन मिलाकर बात कर रहे हैं या उनके आसपास के जो और भी छोटे छोटे दल हैं उनको मिलाकर बात कर रहे हैं कि सब लोग कहीं ना कहीं जो एकजुट होकर बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोलने की बात कर रहे हैं। तो ये कई सारे प्रश्न खुल कर खड़े हो रहे हैं।
कहीं ना कहीं इससे सवाल तो यही उठते हैं, क्योंकि NCP की अगर देखी जाए बात तो कहीं ना कहीं जो उन्होंने सीट जीती है जिसकी वजह से सारा पासा पलटा हुआ है, क्या शरद पवार की तरफ भी जा सकती है शिवसेना?
जी। जी। बिल्कुल। जी बिल्कुल, और साफ है कि अगर मान लीजिए दो सौ अट्ठासी सीटों की आप बात कर रहे हैं तो तकरीबन तकरीबन 105 बीजेपी के पास हैं, चौवन आपके पास हैं, तो दो डेढ़ सौ प्लस आपके चला जाता है, वहीं अब दूसरे जो कांग्रेस और NCP की बात करें तो उनके पास भी हैं। तो यही चार दल बड़े हैं, अगर इनकी बात नहीं करें तो आखिर किसकी बात करें? बीजेपी से वैसे नाराज चल रहे हैं, तो सीधा स्पष्ट हो जाता है कि जो जो अब संजय राउत हैं वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई अगर आप हमसे हाथ नहीं मिलाते हैं तो हमारे लिए और भी लोग खड़े हुए हैं और तकरीबन तकरीबन हमारे पास जो गिनती है विधायकों की वो 170 है, यानी कि आपको झुकना पड़ेगा। अगर आप नहीं झुकते हैं, आप हमारी बात नहीं मानते हैं, तो आपको सत्ता से भी बेदखल होना पड़ेगा।
अब अगर बात करी जाए देवेंद्र फडणवीस की तो लगातार वो यही कहते रहते हैं कि मुख्यमंत्री मैं बनूँगा, लेकिन अब ये साफ कर गया है संजय राउत का ये बयान कि 170 हमारे पास है तो मुख्यमंत्री कहीं ना कहीं हमारा है।
और जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, और हठ योग एक तरीके से मैं देख रहा हूँ कि बीजेपी में भी देखने को मिल रहा है लगातार कि सत्ता की इस तरह की भूख है, सत्ता या यूं कहें कि सीएम पद पर बैठने की इस तरह की होड़ है कि वो एक मौका भी शिवसेना को नहीं देना चाहते। शिवसेना यही कह रही है कि भाई जो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का जो रेशियो निकाला था हम लोगों ने पहले बैठ के बात की थी और तकरीबन ये बोला था कि भाई अगर सरकार में हम लोग अगर सीटें मिलती हैं और सरकार बनाने की पोजीशन में आते हैं तो कम से कम ढाई साल हम लोगों को भी राज करने का मौका दिया जाए, यानी कि जो सीएम पद के ऊपर हो वो शिवसेना की तरफ से भी एक बंदा कोई बैठना चाहिए। लेकिन बीजेपी लगातार ये कह रही है कि भाई ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसे कोई बात ही नहीं हुई है, ऐसा कुछ हमने कहा ही नहीं है और मुख्यमंत्री तो देवेंद्र ही बनेंगे। तो ये जो रस्साकशी है ये बहुत दिन हो गए चलते हुए, चौबीस तारीख से लगातार हम देख रहे हैं कि इस पर लगातार रोजाना कोई ना कोई अपडेट आ रहा है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, भले ही उद्धव ठाकरे इतने मुखर ना हुए हों, भले ही आदित्य ठाकरे उतने मुखर ना हुए हों, लेकिन संजय राउत हमेशा पार्टी के जो बातों को सामने रखते हुए एक बार भी ना तो हिचकिचाते हैं ना डरते हैं और बेबाक होकर अपनी बातों को रखते हैं। और यही वजह है कि लगातार जो शिवसेना है वो हमलावर होती हुई नजर आ रही है बीजेपी के सामने और ये कहती हुई नजर आ रही है कि भाई इस बार सीएम तो हमारा ही होगा।
कहीं ना कहीं ऐसा नहीं लगता है कि जिस तरीके से अमित शाह भाजपा की तरफदारी करते हैं, वो उनके अध्यक्ष लगते हैं, इसी तरीके से बेबाकी से शिवसेना के अमित शाह कह सकते हैं हम, क्योंकि संजय राउत जिस तरीके से बयान देते हैं।
देखिए बिल्कुल, इसमें कोई हिचकिचाने की बात नहीं। पहले मैंने पहले भी आपको एग्जांपल दिया कि जिस समय सरकार में नहीं भी थे या इलेक्शन होने वाले थे उससे पहले एक प्रोग्राम हो रहा था, उस प्रोग्राम में संजय राउत ने बिल्कुल बेबाकी से गौरव भाटिया से पूछ दिया, जो बीजेपी के प्रवक्ता थे, कि भाई आपकी जो बीजेपी है वो अटल जी वाली बीजेपी नहीं है। तो इस तरह की बेबाकपन होना और इस तरह की बातें रखना अपने आप में बड़ी बात हो जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि देखिए, कोई एक रणनीतिकार होता है, कोई एक पार्टी में चाणक्य होता है, कोई एक ऐसा शख्स होता है जो लगातार पार्टी को मजबूत करने की कोशिश करता है। आपने अमित शाह के कंपेरिजन किया, बिल्कुल मैं भी जाना चाहूंगा, लेकिन देखिए संजय राउत का एक अपने आप में अलग मकाम है, अलग दर्जा उनको दिया जाता है, क्योंकि लगातार न सिर्फ डिबेट शो में आते हैं बल्कि जो सामना है उसमें भी उनके मुखर आर्टिकल छपते रहते हैं। तो ये एक बात है कि लगातार संजय राउत को जो पार्टी में बड़े ऊंचे मकाम पर लेकर जाती है। और, और सबसे महत्वपूर्ण बात की उद्धव ठाकरे के अभी तक इतने मुखर शब्द निकलकर सामने नहीं आए जितने संजय राउत के निकलकर सामने आ रहे हैं। तो बिल्कुल वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे नेता भले ही खामोश हैं, लेकिन मैं खामोश नहीं बैठूंगा, क्योंकि इस बार तो सीएम शिवसेना का ही होगा।
कहीं बनेगा। बिल्कुल, धन्यवाद अमन जी। बिल्कुल जिस तरीके से आपने कहा कि कहीं ना कहीं अमित शाह के साथ कंपैरिजन अच्छा है, क्योंकि कई बार नरेंद्र मोदी नहीं बोलते हैं, अमित शाह बोलते हैं, ठीक उसी तरीके से अभी उद्धव ठाकरे शांत हैं तो कहीं ना कहीं जब उनका बड़ा बयान आएगा, इससे पहले शिवसेना के संजय राउत ने कहीं ना कहीं साफ कर दिया है कि मुख्यमंत्री हमारा ही बनेगा। इसको देखना होगा कि अब देवेंद्र फडणवीस की बोलती बंद हो जाएगी या फिर देवेंद्र फडणवीस अपनी बातें रखेंगे और शिवसेना के साथ गठबंधन बनाएंगे। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें SPN9news पर। धन्यवाद।